नमस्कार, स्वागत है आप सभी का दिन की बड़ी खबरों के साथ। मैं हूं कृष्ण बिहारी द्विवेदी। भारतीय नौसेना के साथ एक और ताकत जुड़ी आज। आईएनएस करंज भारतीय नौसेना के बेड़े में शामिल हुआ। वहीं आपको बता दें कि साइलेंट किलर नाम से मशहूर आईएनएस करंज को मेक इन इंडिया और डीआरडीओ की बड़ी कामयाबी माना जा रहा है। वहीं आईएनएस करंज की लंबाई करीब 70 मीटर की है, जबकि ऊंचाई 12 मीटर की है और इस सबमरीन वजन करीब 1600 टन है। यह बिना आवाज किए हुए बिना रडार की पकड़ में आए यह दुश्मन को नुकसान पहुंचा सकती है। यही कारण है कि लंबे वक्त तक पानी में रहकर ये सबमरीन भारतीय नौसेना को समुद्र में मजबूत करेगी। आईएनएस करंज एक डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है। साइज के मामले में ये सबमरीन भले ही किसी न्यूक्लियर सबमरीन से छोटी है, लेकिन सबसे घातक है। ये सबमरीन मिसाइल टॉरपीडो से लैस है। साथ ही समुद्र के भीतर ही माइंस बिछाकर दुश्मन को तबाह करने में भी सक्षम है। आईएनएस करंज के शामिल होने पर पीएम मोदी ने कहा, हिंद महासागर में बढ़ेगा दम। वहीं दूसरी सबसे बड़ी खबर है प्रयागराज से, जहां पूर्वांचल के माफिया डॉन और पूर्व सांसद धनंजय सिंह के नैनी सेंट्रल जेल पहुंचने के बाद उनकी सुरक्षा बढ़ा दी गई है। वहीं आपको बता दें कि नैनी सेंट्रल जेल के हाई सिक्योरिटी बैरक में धनंजय सिंह को रखा गया है और सुरक्षा में एक जेलर और एक डिप्टी जेलर को भी तैनात किया गया है। वहीं सीसीटीवी कैमरे से हाई सिक्योरिटी बैरक पर नजर रखी जा रही है। जेल के बाहर से लेकर जेल के भीतर तक सुरक्षा बढ़ा दी गई है। जेल के अंदर जहां अतिरिक्त जेल वार्डर तैनात किए गए हैं, तो वहीं जेल के बाहर भी पीएससी के साथ नैनी थाने के अतिरिक्त फोर्स को तैनात किया गया है। वहीं आपको बता दें कि पूर्व ब्लॉक प्रमुख अजीत सिंह की लखनऊ में हुई हत्या के मामले में बाहुबली धनंजय सिंह का नाम आने के बाद लखनऊ पुलिस सरगर्मी से उनकी तलाश कर रही थी और 25,000 का इनाम भी घोषित किया था। माना जा रहा है कि योगी सरकार में अपराधियों और माफियाओं के लगातार इनकाउंटर से डरकर ही एक रणनीति के तहत बाहुबली ने एमपी एमएलए स्पेशल कोर्ट में सरेंडर किया था। लेकिन धनंजय सिंह के नैनी सेंट्रल जेल आने के बाद उनकी सुरक्षा को लेकर जेल प्रशासन की चिंता बढ़ गई है। तमाम बड़ी खबरों के साथ देखते रहिए India 24x7 live TV. नमस्कार।